स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रीत्यर्थ। अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयां प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला। Client service department, National Association for the Blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। निसर्गोपचार की किमया। कहते हैं मंजिलें उन्हीं को मिलती है जिनके पंखों में जान होती है। पंखों से क्या होता है यारो, हौसलों से उड़ान होती है। विधाता ने जब से मानव प्राणी निर्माण किया तब से उसके अंदर हौसला भी भर दिया। जिनमें आत्मविश्वास भरा होता है उनका हौसला भी बहुत ऊंचा होता है। इसी हौसले के कारण मनुष्य प्राणी नई नई और कठिन से कठिन मंजिलें पा लेता है। उसकी दुर्दम्य इच्छाशक्ति, मजबूत इरादा, ऊंचा हौसला और आत्मविश्वास ही उसे हर मुश्किल स्थिति में सामना करने की शक्ति प्रदान करता है। नैसर्गिक या मानवनिर्मित आपदाएं और मुश्किलों भरी राह भी उसे मंजिल तक पहुंचने से नहीं रोक सकते। मनुष्य जीवन में ऐसी विपदाएं आती है जिससे उसका आम जीवन जीना मुश्किल हो जाता है। लेकिन ऐसी परिस्थितियों को स्वीकार कर जो व्यक्ति अपने आप को उस परिस्थिति से ढालते हुए अपने आप में जरूरी परिवर्तन लाता है तो वह विजेता बन जाता है। ऐसे ही एक विजेता Subhash Warghade से हम आज रूबरू होने वाले हैं। महाराष्ट्र राज्य के ठाणे जिले में एक छोटा सा गांव वडावली में एक सामान्य किसान के घर में सुभाष का जन्म हुआ। ग्रामीण इलाकों में रहने वाले किसान परिवार में शिक्षा हासिल करने के बारे में विशेष रुचि नहीं होती है। सुभाष को अच्छी बुद्धिमत्ता की देन मिली थी। वह देहात के स्कूल में जाने लगा। वहां सुभाष की शिक्षा क्षेत्र में अच्छी रुचि देख शिक्षकों ने भी उसे प्रोत्साहित किया। सुभाष उस कुटुंब का सबसे छोटा उम्मीदवार था, इसलिए पिताजी ने उसे स्कूली पढ़ाई और उच्च शिक्षा प्राप्त करने की अनुमति दे दी। शालांत परीक्षा में अच्छे गुण पाकर उसने पास वाले शहर के कॉलेज में कला शाखा में दाखिला लिया और बीए की डिग्री हासिल की। ग्रामीण इलाके में डिग्री प्राप्त करना उस समय बड़ी बात मानी जाती थी, इसलिए उसका हौसला भी ऊंचा था। उसी के बल पर सुभाष ने ठान लिया कि मैं लोकसेवा आयोग की परीक्षा देकर सरकारी अफसर बनूंगा। सुभाष ने वह परीक्षा भी अच्छे गुणों से पास की और उसकी नियुक्ति होने के सात दिन पहले वह जब साइकिल से शहर की ओर जा रहा था तो वह गिर गया। उस दुर्घटना में सुभाष दृष्टिहीन हो गया। सुभाष ने अपने अंधत्व का इलाज करने में कोई भी कसर न रखी। उसके परिवार में अपनी सारी जमा पूंजी तो डॉक्टरी इलाज पर खर्च कर दी। कर्ज लेकर भी इलाज करते ही रहे। सुभाष अपनी दृष्टि तो नहीं पा सका, पर उसने अंधत्व को स्वीकार कर जीने की नई राह खोजने में जुट गया।
नब इंडिया के महालक्ष्मी मुंबई स्थित पुनर्वास केंद्र में सुभाष ने चार महीनों का पुनर्वसन प्रशिक्षण पूरा कर वहीं पर उसने छह माह का एक्यूप्रेशर और मसाज प्रशिक्षण भी पूरा किया। जीवनयापन करने के लिए सुभाष ने शाहपुर कस्बे में अपना एक्यूप्रेशर मसाज सेंटर सन 2003 में शुरू किया। उस सेंटर को विकसित करने और इलाज की ख्याति प्राप्त करने में सुभाष भरसक कोशिश करता रहा। सन 2006 में परिवार ने सुभाष की शादी अंजना नामक एक मेहनती युवती से करवा दी। उसके क्लिनिक में आने वाले मरीजों के इलाज ठीक से करने के लिए सुभाष को निसर्गोपचार पद्धति अपनाई जाने की जरूरत महसूस हुई। सन 2008 में सुभाष ने आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धति सिखाने वाले भारतीय चिकित्सा केंद्र पडघा से पंचकर्म चिकित्सा सीखकर उसका भी प्रयोग मरीजों की इलाज के ऊपर करता रहा। सन 2010 में सुभाष ने अपने आप को निसर्गोपचार और नाड़ी परीक्षा सीखने के लिए आरोग्य धाम केंद्र, नासिक में दाखिल होकर एक वर्ष में उसकी पदविका प्राप्त कर ली। अब सुभाष ने अपना निसर्गोपचार केंद्र भिवंडी के खारबाव क्षेत्र में शुरू किया। वह केंद्र विकसित करने के लिए इंडिया के क्लाइंट सर्विस विभाग में मदद मिलने की अपेक्षा से संपर्क किया, तब उन्होंने उसे मरीजों को आयुर्वेदिक स्टीम बाथ देने के लिए विशेष महंगा उपकरण खरीदने के लिए आर्थिक सहायता दी। अब सुभाष की ख्याति दिन ब दिन बढ़ती गई। उसी से सुभाष की आय भी अच्छी खासी होने लगी। उस दरमियान सुभाष ने भारत सरकार की इंदिरा आवास योजना का लाभ लेकर अपना खुद का घर भी बना लिया था। सुभाष के परिवार में दो नन्हे बालक भी आ गए थे। अब यशस्वी सुभाष के जीवन में कुछ सुख की घड़ियां आई थी, पर नियति का खेल कौन जान सकता है। एक दिन सुभाष के पेट के निचले हिस्सों में अचानक दर्द होने लगा। जब उसे सहन कर पाना कठिन होने लगा तो डॉक्टरी इलाज के सिवा कोई और चारा नहीं बचा। शुरू में डॉक्टर इलाज करते रहे, लेकिन आगे चलते चलते डॉक्टरों को उसकी दोनों किडनियां काम नहीं कर रही है यह महसूस हुआ। अधिक जांच करने पर सुभाष की दोनों किडनियां कैंसर होने से काम नहीं कर रही थी। विशेषज्ञ डॉक्टरों द्वारा उसे मुंबई के टाटा कैंसर हॉस्पिटल में दाखिल होने की सलाह दी। वहां उसकी फिर से पूरी जांच करने के उपरांत वहां बताया गया कि सुभाष पर ना तो कुछ इलाज हो सकता है, ना ही किडनी रोपण कर उसे कुछ हासिल होगा। उसकी आयु मर्यादा ज्यादा से ज्यादा चालीस से साठ दिनों तक ही है। तब रिश्तेदार अलग अलग तरीके के इलाज करने के सुझाव देने लगे। सुभाष की जीने की इच्छा बहुत प्रबल थी, इसलिए उसने आयुर्वेदिक इलाज करना शुरू किया। वह बड़ौदा, गुजरात के आयुर्वेदिक कॉलेज तक भी दौड़ भाग करता रहा।
एक दिन इसी दौड़ भाग से थके सुभाष के मन में अचानक जागरूकता की लौ प्रज्वलित हो गई। सुभाष सोचने लगा कि मैं दुनिया के सभी प्रकार के मरीजों के कई तरह की बीमारियों का इलाज करने वाला डॉक्टर होने की ख्याति प्राप्त कर चुका हूँ। तो मैं अपने आप का इलाज करने के सिवा ये क्या दौड़ भाग कर परिवार की आमदनी खत्म कर रहा हूँ। माना मेरे पास जीने के आखिरी कुछ दिन बचे हुए हैं, तो मैं मेरा ज्ञान दाव पर लगाने की जरूर कोशिश करूँगा। इसी सकारात्मक दृष्टिकोण के साथ सुभाष ने अपने आप आप पर निसर्गोपचार पद्धति से इलाज करना शुरू किया, जिसमें किडनी मसाज, निसर्गोपचार, एक्यूप्रेशर, योगा और प्राणायाम से सम्मिलित विशेष थेरेपी समाविष्ट थी। इस थेरेपी से अचंभित करने वाला परिणाम जल्द ही नजर आने लगा और सुभाष को डॉक्टर ने दी हुई आखिरी लिमिट भी पार हो गई और एक वर्ष के अंदर कैंसर जैसी दुर्धर रोग से भी वह मुक्त हो गया। सुभाष ने फिर से मरीजों को इलाज करना प्रारंभ कर अपने घर की ऊपर की मंजिल बनाकर उसमें ही अपना निसर्गोपचार केंद्र चला रहे हैं, जहां पांच मरीजों को दाखिल करने की भी व्यवस्था है। इसके बाद सुभाष ने निसर्गोपचार की पदवी हासिल करने के लिए कोलकाता यूनिवर्सिटी से संपर्क कर दाखिला लिया। निसर्गोपचार की पदवी उसने गोल्ड मेडल लेकर हासिल की। सुभाष आज डॉक्टरेट ऑफ अल्टरनेटिव मेडिसिन की उपाधि प्राप्त करने वाला भारत का पहला अंध निसर्गोपचार विशेषज्ञ है। आजकल उसकी प्रैक्टिस भी अच्छी खासी चल रही है। वह दूसरे दृष्टिहीन व्यक्तियों को अपना असिस्टेंट बनाकर ट्रेनिंग दे रहा है। डॉक्टर Subhash Warghade को Vision Insight Foundation डोंबिवली द्वारा V dot I dot F Shrimati Pushpa Sitaram Patil achievers award 2017 को रोटरी डिस्ट्रिक्ट गवर्नर के उमेश चौहान जी के कर कमलों द्वारा स्मृतिचिन्ह देकर 15 अक्टूबर 2017 देकर गौरवान्वित किया गया। उन्हें शाल श्रीफल देकर भी रोटरी क्लब डोंबिवली की ओर से सम्मानित किया गया है। ना यह अचंभित करने वाली डॉक्टर सुभाष की मेहनत, लगन और आत्मविश्वास की जीत है, जिसके द्वारा यह दुर्धर रोग पर हुई विजय है। लेकिन यह असली में हाँ सकारात्मक भाव से विश्वास अपनाई गई निसर्गोपचार की किमिया। शिकायत न करे जिंदगी से, धन्यवाद कीजिए क्योंकि आपके पास जितना है, न जाने कितनों के पास उतना भी नहीं है। दर्द तो वही देते हैं जिन्हें आप अपना होने का हक देते हैं, वरना गैर तो हल्का सा धक्का लगने पर भी माफी मांग लिया करते हैं।
जीवन में जो भी दुख दर्द हमारे हिस्से आते हैं, वे भी हमारे ही जीवन के साथी हैं। उन्हें अपनाकर देखो तो यारों, उनसे होने वाली तकलीफ ऐसे दूर हो जाएगी, बन जाएंगे वे अपने अगर निसर्गोपचार अपना साथी है। मैं अपने जीवन में तो सफल हूँ और आशा रखता हूँ आप भी सफल होकर स्वस्थ बनेंगे, जीवन की राह पर जीवन यात्री बनकर गुल खिलाएंगे। हेमंत ज पाटिल, मानद सचिव, National Association for the Blind, India.